दोस्तों, इस mini rice mill machine का जो धान कुटाई से रिलेटेड जानकारियाँ जो होते हैं वो जानकारियाँ बहुत से भाई लोगों को मालूम नहीं होते हैं। एक कॉमन सवाल है जो हर भाई पूछते ही रहते हैं, यह Rice mill जो है mini rice mill machine, वो उसका जो कुटाई करने की क्षमता है वो कितनी है, यानी ये जानने का उत्सुकता हर भाई को रहता ही है। दोस्तों, आपने कभी न कभी mini rice mill machine में लिखा हुआ ज़रूर देखे होंगे कि यह Rice mill machine इतने इतने केजी घंटा कुटाई करता है, यानी इतने केजी घंटा पिसाई करता है। इस तरह से लिखा रहता ही है हर राइस मिल मशीन में। यानी वो लिखाई जो होता है, लिखा हुआ जो होता है राइस मिल मशीन में, वो शुरुआती समय जो प्रोडक्ट निकलता है यानी उसका जो कैपेसिटी शुरुआत में होता है उसका लिखा हुआ होता है। दोस्तों, शायद आपको ये मालूम नहीं होगा कि जो ये लिखा हुआ रहता है, कुटाई करने की क्षमता लिखा हुआ रहता है mini rice mill machine में, वो तो लिखा ही रहता है, लेकिन वो जो कुटाई करने की जो क्षमता है वो एक समान नहीं रहता है। जब आप नया नया ये राइस मिल मशीन में कुटाई करोगे तो जितना लिखा हुआ रहेगा उतना ही कुटाई करेगा, बाद में वो धीरे धीरे करके उसका जो कुटाई करने की क्षमता वो घटते जाता है। यानी शुरुआत में कोई भी मशीन जितना लिखा हुआ रहेगा उतना ही कुटाई करके देगा, यानी उसका जो यानी कुटाई करने की जो कैपेसिटी रहेगा वो करेक्ट देगा, यानी जितना लिखा हुआ रहेगा उतना कुटाई करके आपको दे देगा। उसके बाद वो धीरे धीरे करके यानी उसका कुटाई करने की क्षमता धीरे धीरे उनका कैपेसिटी घटते चला जाता है। मान के चलो किसी राइस मिल मशीन एक घंटा में 200 केजी कूट रहा है, यानी कुटाई कर रहा है, तो 200 केजी एक घंटा में कुटाई कर रहा है, तो एक महीने बाद वो 150 केजी पर घंटा कुटाई करने लगेगा। 1.5-2 महीना हो जाएगा तो और कम हो जाएगा, तब तो 100 केजी पर घंटा कुटाई करने लगेगा। दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है कि जो उसमें यानी mini rice mill machine में लगे होते हैं स्पायर पार्ट, वो धीरे धीरे करके यानी घर्षण करके यानी वो ख़त्म होने लगता है। वो जैसे जैसे ख़त्म होने लगता है तैसे तैसे वो उसका जो कुटाई करने की क्षमता है वो धीरे धीरे कम होते चला जाता है। Mini rice mill machine का स्पायर पार्ट बोले तो उसका शाफ्ट होता है, जो रोलर होता है, ये जो रोलर होता है और जाली होता है, ये सब अगर नया रहेगा तो जितना लिखा हुआ रहेगा राइस मिल मशीन में उतना आपको कुटाई करके दे देगा। उसके बाद जैसे रोलर हुआ, शाफ्ट हुआ, ये घर्षण करके ख़त्म होने लगेगा, वैसे वैसे उसका कुटाई करने का जो कैपेसिटी है वो घटते चला जाता है। दोस्तों, ये बात सच है कि जो उसका जो शाफ्ट होता है, रोलर होता है, वो ज़्यादा दिन टिकता नहीं है, बस वो 2 महीना करीब चलेगा, उसके बाद वो थोड़ा उसका जो कुटाई करने की क्षमता है वो आधे हो जाती है। ये प्रॉब्लम मैंने फेस कर चुका हूँ दोस्तों, इसलिए आपको बता रहा हूँ, क्योंकि जो मेरा शाफ्ट लगा हुआ है राइस मिल मशीन में, यानी छोटा वाला, यानी 6N40 model वाला में जो मेरा लगा हुआ है शाफ्ट, उसको मैं करीब 2.5-3 महीने में चेंज करते रहता हूँ, यानी खोल के उसको रिपेयर करता हूँ, यानी नया खरीद के नहीं लगाता हूँ, रिपेयर करता हूँ तो हमको थोड़ा सस्ता पड़ता है, इसलिए मैं रिपेयर करता हूँ। रिपेयर वाला वीडियो है मेरा चैनल में डाला हुआ, जाकर देख सकते हो। दोस्तों अगर आप ये राइस मिल मशीन चला रहे हो, अगर चलाने की सोच रहे हो तो ऐसे अगर कुटाई करते करते जो उसका कुटाई करने की जो क्षमता है यानी कैपेसिटी वो घटते चला जाएगा, तो अगर ऐसे चलाते रह जाओगे तो आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है। यानी मशीन यानी राइस मिल मशीन तो चलता ही रहेगा, यानी अगर राइस मिल मशीन न चला रहे तो उसमें तो करंट चाहिए ही चाहिए, तो उसका जो बिल होगा वो तो सेम आएगा, यानी कैपेसिटी तो घट जाएगा लेकिन जो बिल आएगा वो तो सेम आएगा। इस वजह से ऐसे बिजली के बिल आपका यानी पहले जैसा ही आता रहेगा, यानी उतना ही आता रहेगा, लेकिन आपका जो कुटाई करने की क्षमता है राइस मिल मशीन वो घट जाएगा और आपका समय भी इसमें चला जाएगा। पहले अगर मान के चलो 1 घंटा में 200 केजी कूट रहे थे, तो अब वो घट कर 1 घंटा में 100 केजी हो जाएगा, तो समय डबल समय लगाना पड़ जाएगा। दोस्तों ये जो मिनी राइस मिल होते हैं, छोटे वाले मिनी राइस मिल मशीन होते हैं, इसमें जो कुटाई करने की जो क्षमता होते हैं वो मायने नहीं रखता है। उसको जो उनका जो पार्ट को आप मेंटेन करते रहोगे तभी इसमें आपको सेम रिजल्ट मिलेगा, नहीं तो आपका धान कुटाई कम होगा और बिजली के बिल ज़्यादा चला आएगा और समय भी बर्बाद होगा। किसी भी ऐसे राइस मिल मशीन चलाने वाले भाई लोगों से पूछ सकते हो, वो अगर 2 महीना चलाए होंगे तो 2 महीने में ज़रूर ये ध्यान दिए होंगे कि 2 महीने में एक समान उनका जो कुटाई करने की कैपेसिटी वो बिल्कुल भी नहीं रहा होगा। अगर आप ऐसे मिनी राइस मिल मशीन का जो शाफ्ट होता है, रोलर होता है, उसका जो कॉर्नर होता है, उसका जो छोर होता है, जो कुटाई होता है, अगर वो छोर वो कॉर्नर को आप मेंटेन करते रहोगे 2-2 महीना में तो जो कुटाई करने की क्षमता है वो बरकरार रहेगा।